यूपी के स्वार विधानसबा सीट उप्चनाओं में समाजवादी पार्टी को बड़ा जटका लगा है। यूपी के बाद उनके बेटे अब्दुल्ला असम की सीट पर भाजबा गटबनन का कबजा हो गया है। इस बात को कहना गलत नहीं होगा कि उप्चनाओं में सपा को बड़ा जटका लगा है। स्वार सीट आखरकार निकल गई है। यहां शफीक एहमद अंसारी ने 8824 वोटों से जीत दर्ज की है। जब चुनाओं आयोग ने स्वार सीट पर उप्चनाओं का एलान किया तो नामांकन दाखिल करने की आखरी तारीख 20 अप्रेल थी। अपना दल एस ने इस सीट से शफीक एहमद अंसारी को अपना प्रताशी घोशित किया। शफीक अंसारी स्वार नगर पालिका की अध्यक्ष भी रह चुके हैं। उनकी पतनी रेश्मा परवीन अंसारी स्वार की निवर्तमान पालिका ध्यक्ष है। अपना दल के प्रताशी के रूप में स्वार से पाले का दक्ष का चुनाओ वो लड़ रही है शफीक पहली बार विधन सबा का चुनाओ जीते हैं वही सपा ने आखरी वक्त में अनुरादा चाहान को अपना उम्मीदवार बनाया था मुस्लिम उन्हों काफी वोट दिया है और माने योगी जी और माने प्रधान मंत्रीजी पर फुरी अवास्ता है मुस्लिम लगतार बोट दे रहा है और अभी चला आगे बढ़ेगा स्वार की जंता ने जिस तरीके से अपना निर्णे रिया है उससे ये बास साफ हो गई है कि रामपूर की जंता अब किसी के बरगलाने में नहीं आएगी जो लोग संप्रदाइक बाते करते थे और जो लोग जूटी बाते हमेशा गुलामी की बाते करते थे उनके मुह पर सबसे बड़ा संदेश बस यही है कि आज जब योगी जी जी की जो क्ल्यानकारी योजना है उन्हें योजनाओं में यह कहीं नहीं है कि यह हिंदू के लिए या मसलिमान के लिए हैं भारतेंदा पार्टी ने कभी किसी के बीच में कोई गैप नहीं समझा इसी वजए रही आज जो स्वाट अंडर विदानसभा की जनता ने उसमें एक तरफ अपना फैस्टा दिया। अब्दुल्ला आजम की विधाई की रद हो गए थी। जिसके बाद स्वार विधानसभा की सीट खाली हो गए थी। इसके बाद उप्चनाव कराने का एलान चुनाव आयोक की और से किया गया। बिरर रिपोर्ट पीटीसी नियूज उत्तर प्रदेश।